जय हिंद प्यारे दोस्तों, ट्वेल्थ पास के लिए दोस्तों बहुत बढ़िया वैकेंसी आई है जिसमें कोई एग्जाम नहीं है, डायरेक्ट इंटरव्यू है और Ram Manohar Lohiya हॉस्पिटल में पोस्टिंग होगी। Ram Manohar Lohiya Hospital Delhi में है दोस्तों और इसके जो ये अंडर आता है ministry of health and family welfare के अंतर्गत आता है। दोस्तों आपके मन में सवाल होगा सैलरी कितनी मिलेगी, तो मैं आपको बता दूं बाईस हजार से पच्चीस हजार इसमें सैलरी मिलेगी। RML हॉस्पिटल में इसकी पोस्ट निकली है। फॉर्म कैसे भरना है सारी बातें करेंगे, एज क्राइटेरिया, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, क्योंकि इसमें कोई एग्जाम नहीं है, डायरेक्ट इंटरव्यू है। चलिए दोस्तों अपने चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर जरूर कर देना। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जो वैकेंसी आई है MTS और Data Entry operator, दो अलग अलग पोस्ट है, दोनों पोस्टों में काफी अच्छी सैलरी बताई गई है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे MTS की। MTS की दो वैकेंसी है दोस्तों, इसमें बाईस हजार दो सौ बारह रुपए की सैलरी मिलेगी और जो डेट ऑफ इंटरव्यू है वो है सात अक्टूबर 2020। सात अक्टूबर 2020 को सुबह दस बजे से पहले पहले आपको पहुंचना है। पहुंचना कहां पे है वो अभी बताऊंगा आगे। और दूसरी जो वैकेंसी है data entry operator cum record clerk, ये काफी अच्छी पोस्ट है दोस्तों। इसमें जो सैलरी मिलेगी वो मिलेगी चौबीस हजार चार सौ पैंसठ रुपए। इसका जो इंटरव्यू होगा वो होगा आठ अक्टूबर को, यानी कि MTS का होगा सात अक्टूबर को और Data Entry operator का होगा आठ अक्टूबर को। इसमें भी सुबह दस बजे से पहले आपको पहुंचना है। इसमें आपको बता देता हूं अब वैकेंसी है एक। तो दोस्तों इसमें एक ये होता है कि वैकेंसी किसी भी सिचुएशन में इंक्रीज और डिक्रीज हो जाती है, तो आप ये मत सोचिएगा कि ये वैकेंसी कहां सेटिंग होगी, ये होगा, तो आप अपना एफर्ट जरूर डालिएगा और इसको हासिल करिएगा। अब आगे बात करते हैं दोस्तों इसमें कि और क्या क्या क्राइटेरिया मांगा है। एज, एज क्राइटेरिया हो गया और अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और एज रिलैक्सेशन कैसे कैसे मिलेगा। तो आपको बता दूं अगर आप एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं तो आपको पांच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपको तीन साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। MTS के लिए अप्लाई करोगे तो ट्वेल्थ पास चाहिए और अगर आप Data Entry operator के लिए अप्लाई कर रहे हो तो ग्रेजुएशन चाहिए। इसके अलावा और कुछ एक्सपीरियंस या टेक्निकल पोस्ट की फील्ड नहीं चाहिए। अब हम आगे बात करते हैं कि फॉर्म को भरना कैसे है दोस्तों। तो आप देखेंगे ऐसा फॉर्म आपको दिखेगा, ये फॉर्म आपको भरना है। इसी के साथ साथ आपको बता दूं जब आप इंटरव्यू वाले दिन जाएंगे तो अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, उसके साथ दो सेट ले जाने हैं फोटोकॉपीज के सेल्फ अटेस्टेड, चार फोटोग्राफ्स ले जानी है और सारे अपने डॉक्यूमेंट्स ले जाना आईडी प्रूफ के साथ, date of birth certificate, experience वगैरह जो भी आपके पास है सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। अब मैं बता देता हूं आपको, अगर आप भरना चाहेंगे Data Entry operator का फॉर्म तो आपको ये सारे जो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस पर क्लिक करके डायरेक्ट डाउनलोड करना, उसका प्रिंट आउट निकालना दोस्तों, फिर इसको पोस्ट को भर देना। इस फॉर्म का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको इसका प्रिंट आउट निकालना है। फिर क्या करना है, सबसे ऊपर आपको लिखना है नाम, उसके नीचे सेक्स, मेल या फीमेल कोई भी भर सकता है और किसी भी स्टेट से भर सकते हो। Date of birth, father's name, category, nationality, permanent address, जो आपका परमानेंट एड्रेस है अगर आप दिल्ली से बाहर से बिलोंग करते हो तो आप वो एड्रेस डाल देना। एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन, अगर आप जहां प्रेजेंटली रह रहे हो, चाहे वो कहीं भी रह रहे हो, तो कम्युनिकेशन जहां पे आपसे कर सके तो आप अपना वो एड्रेस डालना। Mobile number and email ID, ये दोस्तों बड़े ध्यान से समझिएगा, ये एकदम करेक्ट डालिएगा, इसमें कोई मिस्टेक मत करना, क्योंकि वो जो आपसे कम्युनिकेशन करेंगे वो मेल या फोन के थ्रू ही करेंगे।
इसके बाद आपको एकेडमिक क्वालिफिकेशन, इसमें आपको अपने सारे जो क्वालिफिकेशन है वो डालनी है। नीचे आपको डालना है detail of service rendered earlier, अगर आपके पास पहले से कोई एक्सपीरियंस है, पहले आप कहीं वर्किंग है तो आप इसमें वो डाल देना। फिर डिक्लेरेशन साइन करके ये फॉर्म आपको उसी टाइम वहां पे ले जाना है, इसका प्रिंट आउट निकाल लेना, इसके साथ अपने सारे डॉक्यूमेंट्स लगा के दो सेट ले जाने हैं, उसी के साथ साथ आपको चार फोटोज ले जानी है। सब कुछ ले जाने के बाद आप डायरेक्ट वहां पे जाना। अब जाना कहां पे मैं आपको वो बता देता हूं। तो इन्होंने लिखा है साफ साफ कि आपको जाना है RML हॉस्पिटल के psychiatry department of psychiatry, department of psychiatry में आपका इंटरव्यू होगा। वहां पे आपको जाके पूछना है साइकेट्री डिपार्टमेंट कहां पे है, वो आपको बता देंगे इंटरव्यू की डेट पे सात और आठ तारीख को अक्टूबर में। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, अगर आपका कोई और सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना, मुझसे बात करना। अगर आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए ज्वाइन बटन पे क्लिक करके मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं। Thank you so much for watching my videos.